studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I am sure कि ये तो आप सबको पता चल ही गया होगा कि फार्मर्स का प्रोटेस्ट जो है वो इस समय वापस से स्टार्ट हो चुका है और वो दिल्ली की तरफ आना चाह रहे हैं। सरकार ने पूरा बंदोबस्त भी कर दिया है, बॉर्डर्स को पूरी तरह से सील तो कर दिया गया है, लेकिन इस प्रोटेस्ट के अंदर आपके मन में एक सवाल डेफिनेटली आना चाहिए कि आखिरकार इसमें जो बड़े-बड़े लीडर्स के नाम थे, जैसे कि स्पेशली rakesh tikait, वो आपको इस प्रोटेस्ट के अंदर डायरेक्टली नहीं देखने को मिल रहे होंगे। ऑल्दो मैं बता दूं कि अभी जस्ट कुछ देर पहले ही इनका एक बयान आया है, एक चेतावनी की तरह आया है। यहां पर सरकार को उन्होंने बोला है और एक तरह से कहा है कि दिल्ली दूर नहीं है। वो एक्चुअली कर्नाटक में थे, मैं देख रहा था जब उन्होंने ये बयान दिया। तो इसको थोड़ा समझेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। यहां पर जो 2020 में प्रोटेस्ट हुआ था उसमें जो यूनियन शामिल थे उनमें कैसे स्प्लिट हो गया, कैसे अलग-अलग यहां पर जो विचारधारा है वो कैसे बदल गई, क्या हुआ, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अभी हमारा सेल चल रहा है, आप इसका फायदा उठा सकते हैं by using the code ANKITLIVE. कोई भी कोर्स अगर आप लेते हो स्टडी आईक्यू पर, कोई भी बैच लेते हैं, you will get the maximum discount. जैसे कि हमारा फाउंडेशन बैच हो गया, ये बैच के अंदर आपको कंप्लीट प्रिपरेशन मिलती है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको एक सिंगल बैच के अंदर मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। देखिए, जब भी हम Farmers Protest की बात करते हैं कि किसानों का आंदोलन हो रहा है, आपके मन में एक इमेज आती होगी, I am sure कि हमेशा, क्योंकि पिछले 2-3 साल में जो भी कुछ हुआ, 2020 से वो जो प्रोटेस्ट स्टार्ट हुआ था, तो rakesh tikait एक सबसे बड़े प्लेयर के सामने आए थे। और जब भी यहाँ पर Farmers Protest की बात होती है तो आजकल आप देखते होंगे कि rakesh tikait जो है वो एक बड़ा चेहरा उभर कर सामने आते हैं। लेकिन इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं, जो अभी करंट में प्रोटेस्ट चल रहा है इसमें और भी बड़े-बड़े नाम हैं जो कि एब्सेंट हैं, जैसे कि, अ, अ, पंजाब से बलबीर सिंह राजेवाल हो गए, जोगिंदर सिंह उग्राहां हो गए, दर्शन पाल हो गए, गुरनाम सिंह च-, चरूनी हो गए। तो बहुत से ऐसे यहाँ पर बड़े लीडर्स हैं, फार्मर्स के लीडर्स हैं, जो आपको इस प्रोटेस्ट के अंदर देखने को नहीं मिल रहे हैं। All of them are missing now, क्योंकि 3 साल पहले जब इन सभी के द्वारा प्रोटेस्ट किया जा रहा था उसके बाद बहुत सारे डिफरेंसेस हो गए थे इन सभी लोगों के बीच में। वो मैं आपसे आगे चर्चा करूंगा, लेकिन आपको अभी समझना है कि यहां पर जो फार्मर्स हैं वो दिल्ली की तरफ जो आगे बढ़ रहे हैं उनके द्वारा कई सारे डिमांड्स किए जा रहे हैं, जिस जैसे कि आपका Minimum Support Price हो गया, इसको लेकर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, आज सुबह ही बनाया MSP को लेकर। लेकिन इसके अलावा भी अगर आप देखोगे तो और भी कई सारे डिमांड्स हैं, जैसे कि यहां पर जो लोन माफी का मुद्दा हो गया। इसके अलावा एक और चीज जो Farmers Protest में बोली जा रही है कि आपको, मतलब भारत को वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से विड्रॉ कर लेना चाहिए और जितना भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है अलग अलग देशों के साथ उसके ऊपर बैन लगा देना चाहिए। इसके अलावा लखीमपुर खेरी वाला जो मैसेकर हुआ था उसमें उनको जस्टिस मिलना चाहिए, पेंशन हो गया, इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल को विड्रॉ कराया जाए, हटा दिया जाए, स्क्रैप कर दिया जाए, जो कंपनसेशन दिया जाए। एक तरह से 2020-21 में जो प्रोटेस्ट हुआ था उसमें जो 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 कई लोगों, कई फार्मर्स की मृत्यु हुई थी उसमें उनको कंपनसेशन मिलना। फिर यहां पर एक और जो बड़ी बात कही जा रही है कि मनरेगा, अब आपको पता होगा मनरेगा जो जो कानून है उसमें 100 दिन का यहां पर जो काम है वो दिया जाता है, तो फार्मर्स की डिमांड है कि इसको बढ़ाकर 200 दिन का यहां पर किया जाए। तो ये सारे आपको डिमांड्स देखने को मिलेंगे। लेकिन अब पहला क्वेश्चन अब आपके मन में आना चाहिए, आखिरकार इस प्रोटेस्ट में कौन-कौन शामिल है, क्योंकि ये चीज अगर आप समझ जाओगे ना तो आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर पिक्चर मिल जाएगा कौन शामिल है और कौन शामिल नहीं है। देखो यहां पर एक अम्ब्रेला बॉडी है यूनियंस की, मतलब फार्मर यूनियंस की, जिसका नाम है संयुक्त किसान मोर्चा नॉन पॉलिटिकल। अब ध्यान से समझिएगा, 2020-21 में जो फार्मर्स का प्रोटेस्ट हुआ था उसमें भी आपने सुना होगा संयुक्त किसान मोर्चा के बारे में, संयुक्त किसान मोर्चा के बारे में आपने सुना होगा। लेकिन हम क्या बात करें, इस बार जो प्रोटेस्ट हो रहा है वो हो रहा है संयुक्त किसान मोर्चा नॉन पॉलिटिकल। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि ये नॉन पॉलिटिकल कैसे हुआ और बाकी के कैसे यहां पर डिवाइड हो गए। और इस मोर्चे के अंदर, मतलब कि ये जो पूरा संयुक्त किसान मोर्चा नॉन पॉलिटिकल है, इसके अंदर बहुत सारे फार्मर यूनियंस हैं, जिसमें जो दो सबसे बड़े फार्मर ऑर्गेनाइजेशन है, एक का नाम है B K U Dallewal. Dallewal basically led किया जा रहा है भाई जगजीत सिंह दालेवाल के द्वारा, उसीलिए इसका नाम बी के यू का मतलब हो गया भारतीय किसान यूनियन, ठीक है, दालेवाल वाला जो फैक्शन है वो। और साथ ही साथ इसमें जो दूसरा बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है किसानों का वो है किसान मजदूर मोर्चा, जिसको लेड किया जा रहा है भाई सरवन सिंह पंधेर के द्वारा। और बताया जाता है कि इस संयुक्त किसान मोर्चा नॉन पॉलिटिकल के अंदर टोटल 17 फार्म ऑर्गेनाइजेशंस इसको सपोर्ट कर रहे हैं। अब इसमें पंधेर और जो दालेवाल हैं ये पंजाब से बिलोंग करते हैं, और इसके अलावा यहां पर जो अभिमन्यु कोहर हैं वो हरियाणा से बिलोंग करते हैं। और यही तीनों आपको जो मेन चेहरा है इस बार के प्रोटेस्ट का वो देखने को मिलता है। लेकिन क्वेश्चन जो मैं आपसे पूछ रहा था कि आखिर बहुत सारे लोग इसमें एब्सेंट क्यों हैं, क्योंकि 2020 में मैंने आपको बोला कि जो ज्वाइंट फोर्स, ज्वाइंट जो ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था, इसका सिंपल सा नाम था संयुक्त किसान मोर्चा, वो इस बार आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो आखिरकार हुआ क्या? देखो 2020 में जब फार्मर्स का प्रोटेस्ट स्टार्ट हुआ था नवंबर के महीने में, तो यहां पर एक बॉडी बनाई गई जिसमें टोटल 40 फार्मर ऑर्गेनाइजेशंस थे और उनका डिमांड यह था कि तीनों जो फार्म लॉ सरकार लाई है इसको हटा दिया जाए। तो उसके लिए जो बॉडी बनाई गई थी इसको बोला गया संयुक्त किसान मोर्चा, और इन्होंने एक कोऑर्डिनेशन कमेटी भी बनाई थी ताकि सरकार से बातचीत करने के लिए वो कमेटी जाती थी। और करीब करीब आपने आपको याद होगा 11-12 बार सरकार से बातचीत हुई थी उस समय पूरे एक डेढ़ साल के दौरान, लेकिन कोई भी नतीजा सामने नहीं आया था, क्योंकि यहाँ पर जो संयुक्त किसान मोर्चा है 2020-21 में वो अड़ गए थे। वो उनका मानना था कि यहाँ पर जो तीनों लॉज हैं उसको हटाए बिना हम कुछ भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो चलो वो तो आपको पता ही होगा कि जो तीनों फार्म लॉज हैं वो अल्टीमेटली देश में इंप्लीमेंट नहीं हो पाया था। लेकिन एक्चुअली क्या था कि जब ये पूरा संयुक्त किसान मोर्चा फाइट कर रहा था सरकार से वो तीनों लॉज को हटाने के लिए, तो भले ही पब्लिकली यहां पर चीजें नहीं दिख रही थी, लेकिन संयुक्त किसान मोर्चा के अंदर बहुत ज्यादा डिवीजन, डिफरेंसेस पैदा हो रहे थे, जो आगे चलकर हमें पता चलता है। उसमें से बहुत सारे जो लीडर्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर आरोप लगा रहे थे कि आपने गलत काम किया है। कुछ लोगों का कहना था कि आप सरकार से जाकर मिल गए हो और आप, आप आपने गलत किया है किसानों के साथ। फिर उसके ऊपर एक और इल्जाम लग रहा था कई किसानों के ऊपर, जो फार्म लीडर्स हैं उनके ऊपर, कि बहुत सारा फंडिंग हमारे पास आया है, फॉरेन ऑर्गेनाइजेशन से फंडिंग आया है, गांव से हमारे पास बहुत सारा पैसा वगैरह है, तो उस पैसे का गलत इस्तेमाल किया गया, वो सारे आरोप भी लग रहे थे। तो इसकी वजह से क्या है कि ये जो संयुक्त किसान मोर्चा था 2020-21 वाला, उसके अंदर जो लीडर्स थे उनके बीच में दरारें पैदा होना स्टार्ट हो गई थी। लेकिन अब देखिए एक्चुअल जो इसका स्प्लिट आता है ना संयुक्त किसान मोर्चा के अंदर, वो आपको देखने को मिलेगा 2022 में। 2022 में अगर आपको याद हो तो पंजाब के अंदर असेंबली इलेक्शन हो रहे थे और उसी के दौरान संयुक्त किसान मोर्चा के कुछ लीडर्स ने कहा कि हम चुनाव लड़ेंगे, अलग से चुनाव लड़ेंगे। कुछ ने कहा कि नहीं, हमें ए पॉलिटिकल होना चाहिए, हमें चुनाव नहीं लड़ना चाहिए। कुछ ने कहा कि हमें आम आदमी पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। अल्टीमेटली क्या होता है, यहां पर कई सारे लीडर्स जैसे कि बलबीर सिंह राजेवाल, वो अलग हो जाते हैं संयुक्त किसान मोर्चा से और उन्होंने बनाया संयुक्त समाज मोर्चा, और वो पंजाब के अंदर लगभग 93 सीट्स पर उन्होंने चुनाव लड़ा। लेकिन आपको पता है वो 93 के 93 सीट्स पर उनकी जमानत जब्त हो गई, सारा डिपॉजिट जो है वो लॉस्ट कर गए। आपको पता ही होगा कि कोई कहीं से भी अगर आप चुनाव लड़ते हैं और 10% भी अगर आपको वोट नहीं मिलता है तो आप अपना डिपॉजिट भी लूज कर देते हो। तो वो हुआ। तो फाइनली इसको देखते हुए बलबीर सिंह राजेवाल जिन्होंने संयुक्त समाज मोर्चा बनाया था, चुनाव लड़ा था, वो वापस से जाकर संयुक्त किसान मोर्चा के साथ मिल गए, ठीक है, इलेक्शन खत्म होने के बाद। और अभी जो प्रेजेंट में प्रोटेस्ट किया जा रहा है, आपको पता है जगजीत सिंह डालेवाल, मैंने आपको बताया ना, जो जिन्होंने बनाया है, जि, जिन्होंने फॉर्म किया है संयुक्त किसान मोर्चा नॉन पॉलिटिकल, जो इस समय प्रोटेस्ट लीड कर रहे हैं, आ, उन्होंने अपना जो ओरिजिनल वाला संयुक्त किसान मोर्चा है उससे अपने आप को डिस्टेंस कर लिया, क्योंकि इनका कहना था कि हमें प्रोटेस्ट जारी रखना चाहिए। और उन्होंने यह भी कहा कि अगस्त 2022 में हम दिल्ली में जाकर मार्च करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे, ऐसा उन्होंने कहा था, ठीक है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि जो बड़े फार्म लीडर्स हैं, फार्मर लीडर्स हैं, वो क्या कह रहे हैं, वो आखिरकार इस प्रोटेस्ट को ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, क्यों नहीं कर रहे हैं? देखो यहां पर कई सारे प्रोमिनेंट लीडर्स का कहना है कि देखिए हम अभी वेट एंड वॉच की स्थिति में हैं। कई लोगों का कहना है कि हम इसके अंदर अभी शामिल नहीं होना चाहते, जैसे कि फॉर एग्जांपल गुरनाम सिंह चरूनी, जो कि एक पिछले वाले प्रोटेस्ट में एक बड़ा नाम थे, उन्होंने कहा कि देखिए मुझे तो कोई इन्विटेशन ही नहीं आया, हमसे तो कोई सजेशन भी लेने नहीं आया, तो उसकी वजह से हम इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं करने जा रहे हैं। फिर इसके अलावा और भी कई सारे जो फैक्शंस हैं, जैसे भारतीय किसान यूनियन जो चरूनी वाला फैक्शन हो गया, भारतीय किसान यूनियन जो rakesh Tikait वाला फैक्शन हो गया, फिर एकता उग्रहण वाला फैक्शन हो गया, उन्होंने अपने आप को इस वाले प्रोटेस्ट से डिस्टेंस कर लिया है, वो इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। और इसके अलावा यहां पर पंजाब के जो सबसे बड़े फार्मर यूनियन है भारतीय किसान यूनियन एकता उग्रहण, उन्होंने कहा है कि देखिए हम ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फरवरी से चंडीगढ़ में राज्य सरकार के खिलाफ, मतलब पंजाब सरकार के खिलाफ परमानेंट प्रोटेस्ट करेंगे। तो I hope कि अब अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पर जो पिछला वाला प्रोटेस्ट हुआ था जिसमें सारे फार्मर यूनियन एक साथ आ गए थे, अब उनमें आपको बहुत बड़ा डिवाइड देखने को मिलेगा। इनफैक्ट हरियाणा में भी अगर आप देखोगे तो फार्मर्स यूनियन ने कहा है कि देखिए आपको इस तरह से प्रोटेस्ट नहीं करना चाहिए। कुछ का कहना है कि देखिए आप दिल्ली बॉर्डर जब आप क्लोज कर देते हो, डिसरप्ट कर देते हो, हमारा डेली का जो एक्टिविटी है, बिजनेस एक्टिविटी है, वो सब यहाँ पर प्रॉब्लम में आ जाता है, तो हम इसको सपोर्ट नहीं करते हैं। जहां तक rakesh Tikait का बात है, मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा है कि देखिए हमने ऑलरेडी 16 फरवरी को भारत बंद का कॉल दिया हुआ है, तो हम उसको सपोर्ट कर रहे हैं। और उन्होंने अपने आप को अगेन प्रोटेस्ट से अलग कर लिया था। अभी तक वो प्रोटेस्ट में शामिल नहीं थे, लेकिन मैं आपको बता दूं, जैसा आपको बोल रहा था कि कुछ देर पहले, ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं उसके कुछ देर पहले वो कर्नाटका के अंदर थे, वहां पर से उन्होंने यहां पर बोला है कि अब आप देख सकते हो यहां पर एक्चुअली क्या हो रहा था, सुबह से इस तरह की तस्वीरें सामने आ रही थी। जो पुलिस है, आपने देखा होगा टीवी में कि यहां पर जो ड्रोन है उसके माध्यम से यहां पर जो टीयर गैस वगैरह है वो गिराए जा रहे हैं और यहाँ पर कीले वगैरह बिछा दी गई हैं ताकि रोका जाए ट्रैक्टर से जो किसान आ रहे हैं। तो इसको लेकर rakesh Tikait का कहना है कि देखिए there are several farmer unions and they have different issues, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि अगर गवर्नमेंट प्रॉब्लम क्रिएट करेगी फार्मर्स को दिल्ली जाने से तो हम दिल्ली से ज्यादा दूर नहीं है। मतलब वो कर्नाटक का कर्नाटका में थे, तो उन्होंने इनडायरेक्टली एक तरह से चेतावनी दे दी, वार्निंग दे दी सरकार को कि हम भी इस प्रोटेस्ट के अंदर जाकर शामिल हो जाएंगे। और मैं आपको बता दूं कि जो भारतीय किसान यूनियन है ना, जो जो वेस्टर्न यूपी वाला पूरा साइड, वो एक्चुअली सबसे बड़ा फार्मर फेडरेशन है देश का। और और ये एक्चुअली अगर आपको याद हो, चौधरी चरण सिंह, उनके द्वारा इसको फॉर्म किया गया था भारतीय किसान यूनियन। और अभी रिसेंटली आपको याद होगा चौधरी चरण सिंह जी को यहाँ पर भारत रत्न भी अनाउंस किया गया भारत सरकार के द्वारा। तो खैर बहुत सारी चीजें यहाँ पर हो रही हैं, लेकिन rakesh Tikait जी का अभी अभी जस्ट ये वाला बयान आया है और इसी के तहत मैंने समझा कि यहाँ पर जो एक सबसे बड़े लीडर के तौर पर सामने आए थे वो अभी पार्टिसिपेट क्यों नहीं कर रहे, क्या हुआ, वो सब कुछ मैं आपको बता दूं एंड I hope कि आपको पता चल गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं, देखिए आपने शिफ्टिंग एग्रीकल्चर के बारे में सुना होगा, शिफ्टिंग या फिर झूम कल्टीवेशन आपने सुना होगा, राइट। उनमें से एक प्रकार होता है जिसको कहा जाता है पोडू या फिर पेंडा। ये कौन से राज्य में आपको देखने को मिलता है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप upsc की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।